बीर वो नहीं जो हर समय बीरता का कारिय करें बीर वो जिसके एक दिन किये गये कारी के वज़ा से लोग उसे ताउमर याद करें आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही बीर की बात करेंगे जिसके एक दिन किये गये कारी के वज़ा से लोग उन्हें आज भी पूसते हैं हम बात कर रहे हैं, लेटनेंट त्रिवेडी सिंग की, लेटनेंट त्रिवेडी सिंग का जन्म एक फरवरी, 1978 के दिन पंजाब के पठान कोट में एक राजपूत के घर में हुआ, उनके पिता जन्मेज सिंग भी भारती सेना का एक हिस्सा थे, त्रिवेडी पढ़ाई में जन्म भारती नौसेना में हो गया था, उनका यूनिफॉर्म तक सिल गया था, पर घर के इकलोते चिराग होने की वज़ा से उन्हें जाने से मना कर दिया गया, बड़ों की आज्या मानकर त्रिवेडी ने नौसेना जोइन ना करने का मन मना लिया, पर घर में कोई नहीं जा करता है कि त्रिवेडी ने भारती सेना के परिच्छा पास कर ली है, और वो इंटरिव्यू देने जा रहे हैं, उनका चेन पहले ही बार में हो गया, 28 दिसंबर 2001 के दिन वो सेना में कमिशन हुए, और 5 जैक लाई में सामिल हो गय, ट्रेडिंग के दौरान वो सीनियर्स और दोस्तों के सब के चहेते थे, लेटनेंट त्रिवेडी की वार्टी का हिस्सा थे, बात 2 जनरी 2004 की है, लेटनेंट त्रिवेडी अपनी ऑफिस में बैट कर अपना काम कर रहे थे, उनकी ऑफिस से मातर 4 किलोमीटर दूर चमू रेलवेज स्टेशन पर आतंकियों ने हमला कर दिया था, वहां मौझूद आतंकी फोजी वर्दी में थे, इसलिए उन्हें पहचानना काफी मुश्किल हो रहा था, सिधी इंकाउंटर ना होने की वज़ा से वहां आर्मी डिपलॉय किया गया, लेटनेंट त्रिवेडी मातर 15 मिनिट में वहां पहुच गया, इस्टेशन के पार्सल रूम में 300 लोग फासे थे, और गोलियों की आवाज भी उधर से ही आ रही थी, लेटनेंट त्रिवेडी उधर की ओर दोड़े, वहां मौझूद आतंकी उसे उनके मुझभेड शुरू ही, मुझभेड के दोरान वो खायल भी हुए, फिर भी वो लड़ते रहे, उन्होंने सारे आतंकियों को मार दिया, एक आतंकी को मार कर जब उसके पास गए, तभी एक गोली उनके जवड़े से होकर सिर के पीछे हिस्से को फाड़ कर निकल गई, या एक गोली मरते आतंकी के बंदूग से चली थी, जब लेटनेंट के सियो ऑपरेशन स्पाट पर प के रखा, लेटनेंट त्रिवेड़ी आज भी उन लोगों के लिए मसीहा हैं, जो उस रात इस टेशन पर मौझूद थे, उनकी इस अध्भुष शाहस और बेरेकारे के लिए उन्हें मड़ो पढ़ान, सांतिकाल के सरवोच सम्मान, असोक चक्र से सम्मानित किया गया, भार इस पुतो के लिए हमारा ससस नमन, जैहिंग, जैभारत!